Hello friends, welcome to online TSP. दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो में हम क्लास टेंथ के economics के चैप्टर राज्य एवं राष्ट्र की आय का अध्ययन करेंगे। तो इस चैप्टर का पार्ट वन वीडियो अपलोड हो चुका है और पार्ट टू वीडियो का आज शुरुआत है। तो आज हमारा टॉपिक होगा औद्योगिक क्षेत्र में उत्पादन में कोई विशेष परिवर्तन न होने का कारण। तो दोस्तों ये गरीबी, बिहार में गरीबी का एक प्रमुख कारण ये भी है कि बिहार के मजदूर लोग एक राज्य अपने राज्य को छोड़ के दूसरे राज्य में जाते हैं और वहाँ पर उनका शोषण होता है। उनसे कार्य तो अधिक कराए जाते हैं, लेकिन उनका जो वेतन होता है वो बहुत ही कम दिया जाता है और जिसके कारण उनके द्वारा जो कमाया हुआ राशि है वही अत्यधिक भाग वहीं पर वो छोड़ के चले आते हैं। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं इसको। तो कहता क्या है कि बिहार में कल कारखाने न होने के कारण औद्योगिक क्षेत्र के उत्पादन में बहुत कम होता है, जिसके कारण बिहार की जनता को औद्योगिक क्षेत्र की वस्तुएं महंगी दर में खरीदनी पड़ती है, जिस कारण से उन्हें मासिक बचत न के बराबर होता है। तो स्पष्ट है कि बिहार में कल कारखाने नहीं है तो कल कारखाने से उत्पादित होने वाली वस्तु वास्तविक में महंगी होगी और बिहार के लोगों को वह वस्तु बहुत ही महंगे दर में खरीदना पड़ता है, जिसके कारण उनकी बचत नहीं होती है। अगला पॉइंट है बढ़ती जनसंख्या। बढ़ती जनसंख्या बढ़ती जनसंख्या बिहार के गरीबी का मुख्य कारण माना जाता है, क्योंकि बिहार में प्रति व्यक्ति आय कम होने के साथ साथ सीमित संसाधन भी है। तो स्पष्ट है कि बिहार में की जनसंख्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है और संसाधन सीमित है और वही संसाधन में बढ़ती हुई जनसंख्या का डिमांड को पूरा करना होता है। इस कारण से बिहार का विकास थोड़ा सा रुकावट उत्पन्न हो गई है। नेक्स्ट है शिक्षा का अभाव। बिहार में शिक्षा के अभाव होने के कारण लोग अपने पुराने उद्योग में ही लगे रहते हैं, जिस कारण से उनकी आवश्यकता से कम आय होती है। यानी स्पष्ट है कि बिहार में शिक्षा का स्तर पूरे भारत में सबसे कम है और इसी के कारण लोग ये क्या होते हैं, शोषित होते हैं।
और इनका स्थिति दूसरे राज्य की तुलना में बहुत ही कम है। अब एक है पॉइंट आपका हेडिंग, गरीबी के संदर्भ में रैगनर नर्क्स का कथन क्या है। यानी एक रैगनर नर्क्स जो एक अर्थशास्त्री है, उन्होंने गरीबी के संदर्भ में क्या कहा है उनको आगे हम देखते हैं। तो प्रसिद्ध अर्थशास्त्री रैगनर नर्क्स ने गरीबी के संदर्भ को एक कथन दिया, इसमें कहा कि गरीबी ही गरीबी को जन्म देती है। ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पे ये क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव के संदर्भ में बहुत पूछा जाता है कि रैगनर गरीबी के संदर्भ में रैगनर नर्क्स का कथन आप बताएं। तो ये आपका कथन है, उन्होंने कहा था कि गरीबी ही गरीबी को जन्म देती है। अब हम आगे चलेंगे और मेरा पॉइंट होगा अब विनियोग। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कहता है किसी भी उद्योग में निवेश की गई राशि को विनियोग कहा जाता है। देखिए हर शब्द आपको जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने ये छोटे-छोटे शब्द को भी एक्सप्लेन करने का प्रयास किया है। तो किसी भी उद्योग, कोई भी व्यापारी के द्वारा कोई भी उद्योग में जो निवेश की गई राशि, यानी उनके द्वारा जो भी धन लगाया जाता है, वह धनराशि निवेश करने वाले व्यक्ति के लिए क्या कहलाएगा, विनियोग। तो स्पष्ट है कि किसी भी उद्योग में निवेश की गई, तो ये क्लियर लाइन है कि कोई भी उद्योग है उसमें जो व्यक्ति कोई राशि निवेश करता है तो वो क्या कहलाएगा, विनियोग। और नेक्स्ट है उच्चतम प्रति व्यक्ति आय। इसको जानेंगे ये क्या होता है। जिस व्यक्ति की आय उसकी आवश्यकता से अधिक हो उसे हम उच्चतम प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। यानी कोई भी व्यक्ति है जो उतना अपना इनकम कमाता है और उसको अपना जो दैनिक यूज़ है या उनका जो वास्तविक खर्च है उससे अधिक वह इनकम अगर कमा रहे हैं तो वह व्यक्ति को क्या कहा जाता है कि उसका उच्चतम प्रति व्यक्ति आय है। और उसी के अपोजिट में है आपका न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय। यानी जिस व्यक्ति की आय उसकी आवश्यकता से कम हो उसे न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। यानी वो इतना कमाता है कि अपनी आवश्यकता को भी पूर्ति नहीं कर पाता है, तो वो तुम्हारा क्या कहलाएगा, न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय। नेक्स्ट हेडिंग पर चलते हैं। कहता क्या है, उच्चतम और न्यूनतम आय का चक्रण चित्रण को दर्शाए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट और सोचने और समझने वाली बात है और इसको आप आसानी से समझेंगे, एकदम आसान।
देखिए, अब इसको समझने के लिए हम विशेष एक अंडरलाइन प्रोसेस को लेंगे तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। पहला इसमें दो राज्य का जिक्र किया गया है, एक है गोवा और दूसरा है आपका बिहार। तो हम ये गरीबी का चक्रण यानी आय के चक्रण को दर्शा रहे हैं यहाँ पे। तो देखिए पहला क्या है, यहाँ से हम समझेंगे, ये अधिक विनियोग। अधिक विनियोग का मतलब क्या, अधिक राशि का निवेश करना। तो हम अधिक राशि का निवेश करेंगे तो हमारा ऊंची पूंजी निर्माण दर क्या होगा, बढ़ेगा। जब हम इन्वेस्टमेंट को अधिक लगाएंगे, मेरा पूंजी अधिक बनेगा, तो उसी के रेशियो में हमारा अधिक बचत होगा। और जब बचत अधिक होगा तो हमारे पास फिर से विनियोग यानी इन्वेस्टमेंट करने का मौका ज़्यादा होगा। और जब फिर हम विनियोग अधिक विनियोग करेंगे तो हमारे कंपनी या प्लांट में ये क्या होगा, फिर उच्च पूंजी का निर्माण होगा। फिर यही चक्र लगातार बढ़ते जाता है। और इसी को हम, इसी के कारण क्या होता है कि जो अधिक अमीर होते हैं या अधिक संपन्न राज्य होते हैं वो धीरे-धीरे और तेज़ी से संपन्न होते जाते हैं। उसी के जस्ट अपोजिट में हम बिहार के देखेंगे तो यहाँ निम्न विनियोग है। निम्न विनियोग के मतलब क्या है, बहुत ही कम राशि इन्वेस्टमेंट की जाती है क्योंकि यहाँ पर उतना पैसा नहीं है। और विनियोग कम होगा तो हमारे पूंजी का भी निर्माण क्या होगा, कम होगा, यानी ये होगा आपका निम्न पूंजी दर। और जब पूंजी हम कम लगाएंगे, जब हम पूंजी कम लगाएंगे तो मेरा मुनाफा भी क्या होगा, कम होगा, तो हम बचत कम कर पाएंगे। और कम बचत होगा तो हमारा फिर विनियोग की राशि क्या होगी, कम होगी। या हम जो यहाँ बचत का जो यहाँ पे सेंस है इसको हम लाभ भी कर सकते हैं या आय भी कर सकते हैं, लेकिन हमारा आय कम है तो पहले हम क्या करेंगे, अपनी आवश्यकताओं की जो वस्तु है उस पे उसको इन्वेस्टमेंट करेंगे। और जब आवश्यकताओं की वस्तु को हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हमारी राशि क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और फिर हम पहले की राशि पर ही लगभग आ जाते हैं, और जिस कारण से हमारा विनियोग तेजी उच्च नहीं हो पाता है। जब उच्च नहीं होगा तो ये क्या रह जाएगा, निम्न विनियोग। और निम्न विनियोग होगा तो फिर पूंजी भी क्या हो जाएगी, निम्न हो जाएगी। और जब निम्न होगी तो मुनाफा भी फिर क्या होगा, निम्न होगा। तो दोस्तों आप इसको आसानी से समझ चुके होंगे आशा करते हैं हम। अब आगे चलते हैं।
कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसमें केंद्र शासित प्रदेश में ये क्वेश्चन है जो ऑब्जेक्टिव में के संदर्भ से जानना बहुत ज़रूरी है कि केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय किस राज्य की है। तो ये आप प्रति व्यक्ति आय तो आप आसानी से समझते ही होंगे, जिसमें आपको हमने पहले बताया था कि प्रति व्यक्ति आय क्या होता है कि जब देश के राष्ट्रीय आय के में देश की कुल जनसंख्या से जो भाग देने पर जो भागफल बचता है उसको हम क्या बोलते हैं, प्रति व्यक्ति आय। तो कहने का मतलब कि यहाँ पर आपका केंद्र शासित प्रदेश है। केंद्र शासित प्रदेश को आपको पहले ही जानते होंगे कि क्या होता है। केंद्र शासित प्रदेश वो ऐसा राज्य होता है जहाँ पर केंद्र सरकार का शासन चलता है। केंद्र शासित प्रदेश का मतलब क्या होगा कि वहाँ पर वो केंद्र द्वारा शासित, उसी को हम क्या बोलेंगे, केंद्र शासित। तो केंद्र शासित प्रदेश में सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय किस राज्य का है, तो आपका ये है चंडीगढ़। दूसरा क्वेश्चन है, देश की आय के मानक को निर्धारित करने वाली संस्था कौन है, यानी कौन सी संस्था बताएगी कि कौन व्यक्ति कितना कमा रहा है, तो वो है डॉक्टरेट ऑफ। अगला है क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट है ये भी कि सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य कौन है, गोवा है। तो दोस्तों एक बात आप थोड़ा ध्यान से रखेंगे कि जिस राज्य में में जनसंख्या कम है और वहाँ पे अगर वह संपन्न राज्य है तो वही राज्य लगभग क्या होते हैं, उनका प्रति व्यक्ति आय अधिक होता है। तो इसमें क्वेश्चन के अनुसार कि सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला राज्य ये कौन होगा, गोवा होगा। बिहार में सर्वाधिक प्रति व्यक्ति और न्यूनतम प्रति व्यक्ति वाला आय, प्रति व्यक्ति आय कौन सा जिला का है, तो सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय आपका पटना का और न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय शिवहर का। तो इससे यह स्पष्ट होता है कि बिहार का सबसे अमीर जिला कहा जाए तो ये पटना और सबसे गरीब जिला कहा जाए तो शिवहर। ये क्वेश्चन बीपीएससी के संदर्भ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। ये बिहार के जो भी एग्ज़ाम होते हैं उसमें ये ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय अधिक है या किस राज्य का प्रति व्यक्ति आय सबसे कम है। तो आपको यह स्पष्ट आज हो गया पता कि बिहार का सर्वाधिक प्रति व्यक्ति आय वाला जिला कौन है, तो पटना है, और न्यूनतम प्रति व्यक्ति आय वाला जिला कौन है, तो शिवहर है।
अब है राष्ट्रीय आय। तो किसी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के योग को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। तो स्पष्ट है कि यहाँ पर देखिए, किसी देश में एक वर्ष की अवधि में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य के योग को राष्ट्रीय आय कहा जाता है। तो देखिए, एक वर्ष का संदर्भ यहाँ पर क्या होगा? एक वर्ष का मतलब यहाँ पर होगा ये वित्तीय वर्ष। ये क्या होगा? वित्तीय वर्ष। तो अब हम जानेंगे कि वित्तीय वर्ष कब से कब है। तो एक अप्रैल से 31 मार्च तक का जो समय काल है वो भारत का क्या होगा? वित्तीय वर्ष कहलाता है। ये क्वेश्चन बहुत ही ऑब्जेक्टिव के संदर्भ के लिए बहुत ही है कि वित्तीय, भारत की वित्तीय वर्ष की अवधि क्या होती है। तो आपका आंसर होगा एक अप्रैल से 31 मार्च। यानी भारत का कोई भी कार्य का नया रिकॉर्ड लेखा जोखा वो एक अप्रैल के बाद से होती है। इसीलिए कोई भी बजट होता है तो उसमें वो दो साल का संदर्भ होता है। कभी रहेगा 2019 से 20, 2020 से 21, या कभी भी आप economics के कहीं भी बुक में देखेंगे तो स्पष्ट इसी तरह से लिखा रहेगा दो, दो हज़ार बीस से दो, इस तरह से इक्कीस, यानी इसी तरह का लिखने का एक ऑब्जेक्ट अर्थशास्त्र में ये फॉर्मेशन है, या इस तरह से रहेंगे। अभी तो यही अब हमारा जो वित्तीय वर्ष चल रहा है 2020 से 2021, और पीछे का जो वित्तीय वर्ष जो गया था 2019 से 2020, इस तरह से रहेगा। आप कहीं पर ये नहीं देखेंगे कि इस वित्तीय वर्ष को इस तरह से लिखा गया हो 2019 और 2020, इस तरह से कहीं नहीं आप देखेंगे कोई बुक में ज़्यादा, क्योंकि इस तरह से लिखा नहीं जाता है। ऐसे गलत नहीं है, लेकिन ज़्यादातर लिखे जाते हैं इसको इस तरह से।
दो हज़ार उन्नीस, एक डैश के चिन्ह इस तरह से रहेगा और आपका एक बीस रहेगा। तो ये स्पष्ट क्या बताएगा, ये 2019 जो होगा आपका एक अप्रैल और 2020 रहेगा आपका इकतीस मार्च तक का, बस इसमें इतना ही आपका संदर्भित रहेगा। तो आप अब स्पष्ट ये जान गए होंगे कि कहीं भी अगर 2019 20 या 2018 19 जो भी लिखा रहेगा तो 2018 19 लिखा रहेगा तो 18 का हम लेंगे एक अप्रैल से और अंतिम का 19 का जो होगा वो 31 मार्च तक का रहेगा। तो आप स्पष्ट समझ गए किसी देश में एक वर्ष की अवधि, तो ये वित्तीय वर्ष कहलाती है, एक वर्ष की अवधि में उत्पादित यानी उस ईयर में उस देश के अंदर जो भी वस्तु और सेवाओं के जो उत्पादित हुए हैं उनका मौद्रिक मूल्य को योग को ही राष्ट्रीय आय कहा जाता है। राष्ट्रीय आय को आर्थिक विकास का एक प्रमुख सूचक माना जाता है। राष्ट्रीय आय को कहने का मतलब कि राष्ट्र के इनकम जो होता है, नेशनल इनकम, नेशनल इनकम को किसी देश का आर्थिक विकास का एक प्रमुख मानक इसलिए माना जाता है कि इसी के आधार पे लोग आसानी से अनुमान लगाते हैं कि कौन सा देश विकसित है, कौन सा देश विकासशील है। तो स्पष्ट है, देखिए आगे कि राष्ट्रीय आय को आर्थिक विकास का एक प्रमुख सूचक माना जाता है, यानी जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक वह देश अधिक विकास करेगा, जिस देश की राष्ट्रीय आय कम है वो कम विकास करेगा। जिस देश की राष्ट्रीय आय अधिक होती है वह देश विकसित कहलाता है और जिस देश की राष्ट्रीय आय कम होती है वह तुम्हारा क्या कहलाएगा, अविकसित देश कहलाएगा। तो आप स्पष्ट समझ गए होंगे। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है, आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है परीक्षा के संदर्भ में। राष्ट्रीय आय, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है कि राष्ट्रीय आय कहते किसको है। तो किसी भी देश में एक वर्ष की अवधि में, यानी एक वर्ष की अवधि का सेंस आपका क्या होगा, एक वित्तीय वर्ष, और एक वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक की होती है। तो एक वित्तीय वर्ष की अवधि में उत्पादित सभी वस्तुओं और सेवाओं, वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को ही राष्ट्रीय आय कहते हैं।
राष्ट्रीय आय जानना इसलिए ज़रूरी है कि इसी के आधार पर कोई भी राष्ट्र का अलग-अलग वर्गीकरण होता है। यानी जिस राज्य राष्ट्र का आय अधिक होगा वह विकसित राज्य देश या राज्य कहलाएगा, और जिस देश का राष्ट्रीय आय कम होगी वह अविकसित या विकासशील देश कहलाते हैं। आप इतना बात को समझ गए होंगे और इसको याद जरूर रखेंगे। अब आता है इम्पोर्टेंट आपका पॉइंट, ये घिसावट एक छोटा सा शब्द है जो आपको आगे चल के परेशानी डाल सकती है, इसलिए हमने इसको भी समझा कि आपको समझा दे। ये घिसावट तो कहता है किसी भी उत्पाद को तैयार करने में किसी मशीन का प्रयोग किया जाता है और प्रयोग में आने के बाद मशीन की कीमत में कमी आ जाती है, इसे ही हम घिसावट मूल्य कहते हैं। तो आप जानते ही होंगे कि कोई भी मशीन कोई व्यक्ति खरीदता है तो उस नया जो नया रहता है उसका कीमत अलग होगा और जो पुरान हो जाने के बाद उसका कीमत अलग हो जाते हैं। तो स्पष्ट है कि वो उसके पीछे रीजन क्या होंगे कि उस वस्तु से यानी वो मशीन से उसका प्रयोग किया गया और उसके आंतरिक पार्ट, पार्ट में क्या हुई, घिसावट हुई और एक निश्चित समय के बाद, बाद वह पार्ट क्या करना होगा, चेंज करना होगा। तो यही जो कमी हो जाती है इसे ही हम घिसावट मूल्य कहते हैं। तो दोस्तों आज की कड़ी इतना ही पर ही समाप्त करते हैं। जय हिंद।